Hello DC fans, welcome back to my channel Dastan TV. तो जितनी भी फैंस हैं superhero franchises के, चाहे वो डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स के फैंस हों या किसी अदर superhero फ्रेंचाइज के फ़ैन हों, तो मेजॉरिटी ऑफ लोग जो superhero के फैंस बने हैं वो लाइव एक्शन या कहें तो movies को देख के बने हैं। और हम जानते हैं ये superhero movies का जो सोर्स मटेरियल है वो है dc comics. और बहुत से ऐसे आपको so called super hero fans दिखेंगे जिन्होंने अपने favourite superhero की भी एक भी कॉमिक बुक आज तक नहीं पढ़ी है। अच्छा, उनके साथ दिक्कत क्या होती है कि वो सोचते हैं कि चलो भैया हम dc comics, मुझे पसंद है डीसी यूनिवर्स तो हम dc comics को पढ़ते हैं, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हम पढ़ना शुरू कहाँ से करें, क्योंकि हर कैरेक्टर को इतनी बार रिबूट किया गया है, इतनी सारी अल्टरनेट टाइमलाइंस हैं, इतने अलग अलग राइटर्स हैं कि समझ में ही नहीं आता कि कहाँ से शुरू करें। तो गाइज मैं नई सीरीज़ शुरू कर रहा हूँ अपने चैनल पे, जिसमें मैं डीसी Superheroes के बारे में डिस्कशन करूंगा और ऐसे डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स के फैंस जिन्होंने आज तक कोई भी कॉमिक बुक नहीं पढ़ी है उनको बताऊंगा कि आप कहां से स्टार्ट कर सकते हैं अपने favourite superhero की कॉमिक बुक्स को पढ़ना। तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे मेरे favourite superhero Batman के ऊपर। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस मैं आपको एक बात बताऊंगा कि अगर आप किसी ऐसे शख्स से एडवाइस लें जो dc comics पढ़ चुका है या पढ़ता है रेगुलरली, तो अलग-अलग शख्स के अलग-अलग ओपिनियन हो सकते हैं। कोई कह सकता है कि भैया आप यहाँ से शुरू करो, कोई कह सकता है कि भैया आप यहाँ से शुरू करो, तो उसमें कोई इशू नहीं है, आपकी मर्जी, आप यहाँ से शुरू करें। मैं इस वीडियो में जो ओपिनियन दे रहा हूँ या जो लिस्ट बता रहा हूँ आपको dc comics की, वो मैं ये ध्यान में रखते हुए बता रहा हूँ कि आपने अभी तक बैटमैन की कोई भी कॉमिक बुक नहीं पढ़ी है और आप बेस्ट बैटमैन की स्टोरी आर्क पढ़ना चाहते हो और आप ये भी जानना चाहते हो कि अब जो प्रेजेंट डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स चल रहा है उससे सिमिलर किस कॉमिक बुक इशू की स्टोरी चल रही है, ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो सबसे पहले गाइज मैं आपको ये बताऊंगा कि बैटमैन कैरेक्टर के बारे में अगर आप best of the best story arc इसका पढ़ना चाहते हैं तो वो है फ्रैंक मिलर का बैटमैन। फ्रैंक मिलर को आप जानते हैं, बहुत ही वेटरन कॉमिक बुक राइटर हैं जिन्होंने 300 मूवी की ग्राफिक नॉवेल भी लिखी थी। इनकी जो कॉमिक बुक है बैटमैन ईयर वन, जिसको कहें तो heart of Batman story arcs भी बोला जाता है, अवार्ड विनिंग स्टोरी आर्क है। इसमें हमको ब्रूस वेन के बिल्कुल ओरिजिन से दिखाया जाता है कि कैसे उसने अपने माँ बाप को खो दिया और कैसे वो बैटमैन बना और बैटमैन बनने के लिए उसको किस किस मुश्किलों का सामना करना पड़ा। ये बहुत खूबसूरती से इस डीसी कॉमिक बुक में दिखाया गया है। इस कॉमिक बुक की एक और जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये है कि बैटमैन का जो साथी है कमिश्नर गॉर्डन, उसकी ओरिजिन स्टोरी को भी बहुत अच्छे से इसमें दिखाया गया है, क्योंकि वो तुरंत ही कमिश्नर तो बन नहीं गया था गॉर्डन, वो पहले कांस्टेबल था यानी कि एक लोअर पोस्ट में था, फिर धीरे धीरे उसका प्रमोशन हुआ और वो कमिश्नर बना। तो बैटमैन की ओरिजिन स्टोरी के साथ साथ ये कॉमिक बुक जो है वो कमिश्नर गॉर्डन के लिए भी एक बहुत अच्छी ओरिजिन स्टोरी को सेटअप करती है।
अच्छा, बैटमैन ईयर वन पढ़ने के बाद आप डायरेक्ट जंप मार के आ सकते हैं Batman the Dark Knight Returns. Batman the Dark Knight Returns को आप शायद बखूबी जानते होंगे। ये वही कॉमिक बुक सीरीज़ है जिसने नोलन की डार्क नाइट ट्रिलॉजी को इंस्पायर किया, और जो हमारा बेन एफ्लिक का बैटमैन है वो तो कहें तो हैवीली इंस्पायर्ड है Batman the Dark Knight Returns comic book से। इसमें हमको यही दिखाया जाता है कि हमारा जो बैटमैन है वो काफ़ी ज़्यादा बुजुर्ग हो चुका है और वो रिटर्न करता है क्राइम फाइटिंग में। और एक जो बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ इस कॉमिक बुक के बारे में है गाइस, वो ये है कि Batman the Dark Knight Returns को अगर कोई डाई हार्ड सुपरमैन फैन अगर पढ़ेगा तो थोड़ा सा नाखुश हो सकता है, क्योंकि इसकी स्टोरी को जो लिखा है फ्रैंक मिलर ने वो ब्रूस वेन के पर्सपेक्टिव से लिखा है। यानी ब्रूस वेन एक तरीके से स्टोरी को नरेट कर रहा है, और ब्रूस वेन तो हम जानते हैं सुपरमैन को स्टार्टिंग में एज अ थ्रेट मानता है, क्योंकि उसे नहीं पता है कि ये सुपरमैन इंसानों के लिए फ़ायदेमंद है या इंसानों को नुकसान पहुंचा सकता है। तो थोड़ा सा मैं कहूँगा डार्क लाइट में दिखाया गया है सुपरमैन को। ओवरऑल जैसा कि मैंने बताया कि कई सारी एनिमेशन मूवीज़ और डार्क नाइट ट्रिलॉजी और जैक स्नाइडर की ट्रिलॉजी को इसने इंस्पायर किया है। एक और चीज़ इस कॉमिक बुक में जो बताई गई है वो ये बताई गई है कि बैटमैन केवल एक सिंबल है और बैटमैन कोई भी बन सकता है। यही चीज़ हमको डार्क नाइट ट्रिलॉजी की जो लास्ट मूवी थी डार्क नाइट राइजेस, उसमें भी दिखाया गया था कि जब क्रिश्चियन बेल का बैटमैन रिटायर हो जाता है और वो रॉबिन को अपने केव का एड्रेस दे देता है। और इस कॉमिक बुक के कई ऐसे सीन्स हैं जो जैक स्नाइडर ने बड़े खूबसूरती से बैटमैन वर्सेस सुपरमैन में दिखाया था। और अगर आपने आपको सीन याद हो जब डूम्सडे से बैटमैन फाइट कर रहा होता है, पीछे कहें तो बादल, कहें तो बिजली कड़कती है और बैटमैन अपनी ग्रेपल गन से वहाँ से भागता है, तो डिट्टो कहें तो वो सीन कॉमिक बुक से बहुत खूबसूरती से जैक स्नाइडर ने इंस्पायर किया था। तो बैटमैन ईयर वन के बाद आप जंप करके आ सकते हैं डार्क नाइट रिटर्न्स फ्रेंचाइज पे। तो ये तो हो गया बेस्ट ऑफ द बेस्ट, जो फ्रैंक मिलर की बैटमैन का जो बेस्ट है। अब बात की जाए कि जो प्रेजेंट डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स चल रहा है उसके बारे में क्या, और जो फ्यूचर में डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स होने वाला है, यानी कि बैट फैमिली हमको इंट्रोड्यूस की जाएगी, नाइट विंग, रॉबिन, ये सब आने वाले हैं, इनके बारे में अगर स्टडी करना चाहें तो कहाँ से शुरू करें? तो इनके लिए आप स्टार्ट कर सकते हो new 52 issue number zero. Issue number zero जो है वहां से आप स्टार्ट कर सकते हो। अच्छा, ये जो सीरीज है न्यू 52, इसको स्कॉट स्नाइडर ने लिखा है। स्कॉट स्नाइडर का सरनेम स्नाइडर है, लेकिन वो जैक स्नाइडर के रिश्तेदार नहीं है। स्कॉट स्नाइडर खुद भी फ्रैंक मिलर के बहुत बड़े फैन हैं, इसलिए जब आप बैटमैन की न्यू 52 का कोई भी इशू अगर आप उठा के पढ़ें तो आपको बहुत ज़्यादा हैवीली इंस्पायर्ड वो लगेगा फ्रैंक मिलर की कॉमिक बुक से। और एक और चीज़, डार्क नाइट ट्रिलॉजी जब बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो गई थी तो उसके सक्सेस से कॉमिक बुक्स को बूस्ट करने के लिए डार्क नाइट ट्रिलॉजी के भी काफ़ी ज़्यादा कॉन्सेप्ट और काफ़ी ज़्यादा इंस्पिरेशन ली गई है न्यू 52 बैटमैन की जो इतनी भी कॉमिक्स बुक्स हैं। तो न्यू 52 में आपको जितना भी कंटेंट बैटमैन का मिल रहा है स्टार्टिंग फ्रॉम इशू नंबर 0 आप पढ़ डालिए, वो आप कैचअप कर लोगे डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स के साथ।
अगली चीज़ जो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा वो है कोर्ट ऑफ द owls, जो बैटमैन की one of the best comic book series है। कोर्ट ऑफ द owls के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। ये एक कहें तो सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन होती है गॉथम की, जो एक्रोबैट्स बच्चे होते हैं जो सर्कस में काम करते होते हैं, उनको यंग एज पे लोग किडनैप कर लेते हैं, उनको ट्रेन करके असैसिन्स बना देते हैं। अच्छा, ये जो कॉमिक बुक इशू था जिसे भी स्कॉट स्नाइडर ने ही लिखा था, इसमें बैटमैन की फाइटिंग स्किल से ज़्यादा जो फोकस किया गया है उसकी डिटेक्टिव स्किल्स पे किया गया है। यानी superhero comic book से ज़्यादा ये आपको एक डिटेक्टिव कॉमिक बेस्ड कहें तो कॉमिक बुक लगेगी। तो ज़रूर आप इसको पढ़िएगा, one of the best story arcs हैं ये बैटमैन का। और हो सकता है रॉबर्ट पैटिंसन की बैटमैन मूवी का जब सीक्वल बने, द कोर्ट ऑफ आउल्स पे ही वो बेस्ड हो, तो प्लीज़ आप इसे ज़रूर चेकआउट करिएगा। अच्छा, तो अगर आपने इतना पढ़ लिया उसके बाद आप डायरेक्ट जंप मार के आ सकते हैं डीसी रिबर्थ में, इशू नंबर ज़ीरो बिल्कुल जो फर्स्ट इशू है वहाँ से आप शुरू कर सकते हैं, और उसमें फिर आपको जितना मिले आप पढ़ लीजिए, क्योंकि ये सुनने में आ रहा है कि डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स का जो फ्यूचर होने वाला है वो हैविली इंस्पायर्ड हो गया डीसी रिबर्थ से। तो ओवरऑल शायद आपको समझ में आ गया होगा कि मैंने क्या कहा है। तो बैटमैन के अगर आप कॉमिक्स पढ़ना स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप मेरी इन्हीं चीज़ों को फॉलो कर सकते हैं, या कोई और वीडियो आप यूट्यूब पे देख लीजिए, उन्होंने जो सजेस्ट किया हो आप वहाँ से फॉलो कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है, आप कहीं से भी शुरू कर सकते हैं। तो गाइस, क्या आपको वीडियो पसंद आया? प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और क्या आप चाहते हैं कि मैं सीरीज़ को कंटिन्यू करूं और किसी और डीसी superhero के बारे में भी बताऊं? प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए and subscribe to my YouTube channel.